सबको मेरा नमस्कार। आज आप लोगों के सामने मैं और एक नया वीडियो लेकर आ रहा हूँ। आज का जो वीडियो है, आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो सभी से अनुरोध है कि मेरे वीडियो को आखिर तक देखें और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें। आज का जो वीडियो है, आज का वीडियो इंडिया में चलने वाली कुछ स्पेशल एडिशन का सिक्का, जिससे कॉम्यू कॉमोरेटिव सिक्का कहा जाता है। कॉमेरेटिव सिक्का, उस कॉमेरेटिव सिक्का का बारे में आज का वीडियो है। कॉमेरेटिव सिक्का इसका मतलब है कोई विशेष समय को दर्शाने के लिए, विशेष व्यक्ति को दर्शाने के लिए उसका याद में जो कॉइन या पैसा करेंसी का ऊपर उसका फोटो दर्शाने के बाद उसको दिखाया जाता है, उसे कॉमेरेटिव कॉइन कहा जाता है। हमारे इंडिया में ऐसे समय समय पे बहुत सारा कॉमेरेटिव कॉइन चालू किया गया है, उसमें से कुछ एंटीक और रेयर कम्युनिटी कॉइन के बारे में मैं आज आप लोगों को बताऊंगा। सबसे पहले आपको जो कम्युनिटी कॉइन दिखा रहा हूँ, ये कम्युनिटी कॉइन 1987 का बना हुआ कम्युनिटी कॉइन है और इसमें स्मॉल फार्मर को दिखाया गया है। स्मॉल फार्मर यानी छोटे किसान। ये सर्कुलेटिंग कम्युनिटी कॉइन है 1887, 1987 का, उन्नीस सौ सतासी का। इस कॉइन का वेट 6 ग्राम के आसपास है और इसका जो डायमीटर है वो 26 एम एम का, यानी इस कॉइन का जो गोलाई है वो 26 एम एम का है। साथ ही साथ इस कॉइन का थिकनेस 1.72 यानी कॉइन 1.72 एम एम का जो है थिकनेस है, यानी इसका ये हिस्सा का चौड़ाई वो 1.72 एम एम है। साथ ही साथ ये जो कॉइन है ये एक कॉपर निकल कॉइन है, इसका मटेरियल कॉपर निकल से इसका बना हुआ है। ये इस कॉइन का शेप राउंड शेप में है कॉइन। अब ये जो कॉइन है इसका फ्रंट, इस फ्रंट साइड में है इंडिया वन रुपीस लिखा हुआ है। साथ ही साथ इसमें अशोक लायन कैपिटल दिया गया है और इसका पीछे जो निशान है, जो स्मॉल फार्मर का निशान, यानी ये फैमिली इनसाइड अ सर्कल, एक सर्कल का अंदर एक फैमिली का फोटो दर्शाया गया है। तो ये था मेरी कलेक्शन का पहले कम्युनिटी कॉइन। जो दूसरा कम्युनिटी कॉइन है, ये कम्युनिटी कॉइन उन्नीस सौ उनानब्बे वन नाइन एट नाइन का एक कॉइन है, जो जवाहरलाल नेहरू जी का hundred anniversary of birth, Nehru का 100 साल जन्म तिथि का उपलक्ष्य में भारत सरकार द्वारा एक कम्युनिटी कॉइन को सर्कुलेट किया गया था। इस कम्युनिटी कॉइन जो है ये भी मेटल कॉपर निकल द्वारा बना हुआ है। इस कॉइन का वेट वही सेम 6 ग्राम के आसपास है, डायमीटर 26 एम एम है, यानी इसका गोलाई, और इसका थिकनेस 1.6 एम एम, यानी ये क्या है 1.6 एम एम का इसका थिकनेस है इस कॉइन का। और ये जो कॉइन है ये कॉइन भी कॉपर निकल का है। इसका अपोजिट साइड में सेम वही lion capital, Ashok lion capital दिया हुआ है, लिखा है वन रुपीज। साथ ही साथ कॉइन की बैग में जवाहरलाल नेहरू जी का फोटो दिया गया है और 1989 दर्शाया गया था। ये भी जवाहरलाल नेहरू का मेरे पास दूसरा कॉइन है। तीसरा जो कम्युनिटी कॉइन है ये कॉइन है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का ये कॉइन है। ये जो कॉइन है, इस कॉइन का भी कॉपर निकल का बना हुआ है और इसका वेट 6 ग्राम है। इस कॉइन का जो डायमीटर है यानी ये गोलाई 26 एम mm का है और इसका थिकनेस 1.5 mm का है। इस कॉइन का पहला साइड में जो है सेम वही अशोक लायन कैपिटल का फोटो दर्शाया गया है और इसका अपोजिट में doctor B R Ambedkar ji का फोटो दर्शाया गया है। ये उसके बाद जो कॉमेमोरेटिव कॉइन मेरे पास मेरा कलेक्शन में है वो है 15 इयर्स ऑफ आईसीडीएस, यानी आईसीडीएस जब शुरू हुआ था 1975 में, उससे लेके 1990 यानी 15 साल बाद आईसीडीएस के सम्मान में 15 इयर्स ऑफ आईसीडीएस का कॉमेमोरेटिव कॉइन को भारत सरकार द्वारा चालू किया गया था। ये आईसीडीएस जो कॉइन है, आईसीडीएस का कॉइन का भी ये कॉइन भी कॉपर निकल का बना हुआ है और इसका वेट 6.05 ग्राम है। इसका डायमीटर 26 एम mm है, यानी इसका गोलाई थिकनेस 1.43 mm है, यानी ये 1.43 mm है। साथ ही साथ ये जो कॉइन का अपोजिट साइड में सबसे पहले इसमें अशोक लायन कैपिटल दिया गया है और इस कॉइन का अपोजिट साइड में जो फोटो आपको दिखाई दे रहा है, अच्छे से आप ध्यान से देखिए, इसमें जो दिया गया है seated figure holding a child, यानी एक ए, कोई बैठा हुआ एक चाइल्ड को अपनी गोद में लेके उसका फोटो दर्शाया गया है। और इसका रेडिएट डिजाइन चार सराउंडिंग है, यानी चारों तरफ इसका रेडिएट डिजाइन है, जो बच्चे को सुरक्षा के साथ देखभाल कर रहा है उसकी फोटो यहाँ पर अच्छे तरह से और बहुत ही खूबसूरत तरीके से दर्शाया गया है। आईसीडीएस, इसका फुल फॉर्म आप लोगों को पता होना चाहिए। आईसीडीएस का जो फुल फॉर्म है इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस। ये मेरा कॉमेमोरेटिव कॉइन का और एक कलेक्शन है। उसके बाद जो कलेक्शन आता है 1991 यानी उन्नीस सौ इक्यानबे का राजीव गांधी जी का कॉमेमोरेटिव कॉइन। इस कॉमेमोरेटिव कॉइन जो 1944 से 1991 तक चला गया है, ये भी कॉपर निकल का एक कॉइन है और ये कॉइन 6 ग्राम वेट है इसका, 26 मीटर इसका डाया है और इसका जो थिकनेस है 1.5 mm है। इसका अपोजिट सबसे पहले इसका अपोजिट साइड में वही अशोक लायन कैपिटल का फोटो दर्शाया गया है और वन रुपीस इंडिया लिखा हुआ है। कॉइन का जो अपोजिट साइड है, अपोजिट साइड में राजीव गांधी जी का फोटो दर्शाया हुआ है। दो कॉइन है मेरा राजीव गांधी जी का। उसके बाद जो कॉइन है, ये जो कॉइन है आपको दिखाई दे रहा है, इसमें फूड एंड न्यूट्रिशन यानी भारत सरकार द्वारा फूड एंड न्यूट्रिशन का जो बात किया गया था उस फूड एंड न्यूट्रिशन का इसका अंदर दर्शाया गया है। इस कॉइन जो है अभी कॉपर निकल का है और इस कॉइन का वजन 6.4 ग्राम है। इसका डाया 26.2 mm का इसका डाया है। साथ ही साथ इसका थिकनेस 1.58 है।
इसमें ऑपोजिट जो साइड है, सबसे पहले अशोक लाइन कैपिटल का दर्शाया गया है, वहाँ रुपीस इंडिया। साथ ही साथ कॉइन का ऑपोजिट जो साइड है, ऑपोजिट साइड में two figure working in a field, दो फिगर है जो एक फ़ील्ड में वर्किंग कर रहा है, उसकी फ़ोटो दर्शाया गया है। साथ ही करेक्शन, ये two figure working in field का फ़ोटो नहीं है, ये जो फ़ोटो है न्यूट्रिशन यानी जो अपना कुछ खाने का फ़ोटो उसमें दर्शाया गया है। माफ़ी चाहता हूँ मैं थोड़ा गलत बोल दिया इसलिए सबके पास। ये और एक कॉमोडिटिव कॉइन है जो मेरे कलेक्शन में है। उसके बाद जो कलेक्शन में कॉमोडिटिव कॉइन आता है वो 1993 का एक बहुत ही रेयर कॉमोडिटिव कॉइन है, जो कॉइन 89 इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन कॉन्फ्रेंस यानी उनानबे बार जो पार्लियामेंट्री यूनियन कॉन्फ्रेंस हुआ था, उस कॉन्फ्रेंस का फोटो के साथ जो कॉमोडिटिव कॉइन आया था वो कॉमोडिटिव कॉइन ये है। ये भी कॉपर निकल का बना हुआ है। इस कॉइन का वेट सिक्स ग्राम है, इसका जो डाया है 26 एम एम का है। और ये जो है इसमें ऑपोजिट से पहला साइड में अशोक लाइन कैपिटल का फोटो दर्शाया गया है और कॉइन का जो दूसरी साइड है आप ध्यान से देखिए, इसमें small building and date within worth below parliamentary building, parliamentary building का नीचे जो छोटा सा हाउस है उसमें डेट के साथ फोटो दर्शाया गया है। इसके बाद जो कम्युनिटी कॉइन मेरे पास कलेक्शन में है वो 1994 का कम्युनिटी कलेक्शन है। अभी तक तो जितना भी हम कलेक्शन आपको दिखाया वो सारे कलेक्शन कॉपर निकल का था, लेकिन ये जो कॉइन है ये स्टेनलेस स्टील का कॉइन है। इसका वेट 4.8 ग्राम 85 ग्राम है, यानी इस कॉइन का वेट थोड़ा सा कम है पिछले कॉइन से। साथ ही साथ इसका डाया 25 एम एम का है और इस कॉइन में भी सेम अशोक लाइन कैपिटल का फोटो दर्शाया गया है। और जो कॉइन का अपोजिट है, अपोजिट साइड में एक फैमिली इनसाइड इनर सर्कल, एक इनर सर्कल के अंदर एक फैमिली का फोटो दर्शाया गया है। ये coin international and year of the family में सर्कुलेट किया गया था ये कॉइन। तो ये था मेरा कमोडिटी कॉइन यानी स्पेशल कुछ कॉइन का एडिशन का कलेक्शन। आप लोगों को कैसा लगा? अगर आप लोगों को किसी भी कॉइन के बारे में जानकारी चाहिए तो आप कृपया मेरे साथ कमेंट बॉक्स में संपर्क करें। सबको मेरा नमस्कार।